नमस्कार दोस्तों स्वागत करती हूं आपका आपके अपने हंगरी स्पिरिट्स चैनल में तो बिग बॉस मनाठी सीजन टू के कल के एपिसोड में आपने देखा कि कंटिन्यूटी वही बनी रही जो परसों के एपिसोड में थी नहीं कि एक ऐसी शक्स जो गर में अक्यली घुम रही है और उसके बाद एक ऐसा कपल जिसको दीन दुनिया की कोई नहीं है खबर मस्त है अपने रोमांस में अपने प्यार में और फिर एक ऐसी शक्स जो जाग गई कल के एपिसोड में तो यह सब बाते करते हैं मगर पहले आप कीजिए हमारा चैनल सब्सक्राइब जिरों नहीं किया है साथ में दोस्तों बैल आइकोन भी दबाईएगा था कि आपको हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते हैं थैंकिस सो मच तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा एपिसोड जो शुरू होता है वो हीना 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 ही हो रहा है तल के एपिसोड में शुरू से लेके काफी आगे तल तो यह इना का ऐसा क्या हो रहा है घर के अंदर यह हमें समझना पड़ेगा क्योंकि हिना एक ऐसी contestant है घर के अंदर जो हर बंदे से पंगा ले रही है उसको कही रहा कि ये चीज समझ में आ गई है कि इस घर के अंदर group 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 बहुत हो गया है अब थोड़ा individual भी लोगों को taste देना चाहिए क्योंकि जब से हमने देखा है इस contestant के बीच में कास करके ये जो बैच आया है सारे का सारा season two का ये जब आये थे तब ही से इन्होंने group group खेलना शुरू कर दिया था कि इसका group बनेगा उसका group बनेगा फिर एक kvrp group बनता है फिर एक ये बड़ा group बनता है कि केल कर जब secret room में बैठे थे तो उनको परसो के episode में जब हमने देखा था कि हिना बड़ी स्ट्रॉंग का टेस्टर लग रही थी और हमें भी लग रहा था कि केल कर चाते हैं अपने group में लेना मगर हिना का जो पलटा होता है वो पता नहीं कैसे हो जाता है वो हिना उस group में बैठती है बाते करती है ऐसा लगते हैं उस group की member है मगर फिर उस group के बंदों से भी लड़ाई उसकी शुरू हो जाती है यानि कि हिना ने सोच लिया है कि वो खेलेगी individually और देखेगे कि क्या हो सब्सक्राण को कि मैंने तुम्हारे हजबन की लेटर मैं यहानि कि उसने ली तoped जैरिंखनाने और वीना का नाम नहीं लिया यहांपर वीना वी थी ती उसमें जब कि वीना उसे पहले अपना जाब शुकी तो ऑफ़ले से floor एक एस एसा करके है गैं मतलब एसी नहीं हूं ऐ जो भी उसने बात है कि वीना ने अपनी लेटर चुपाने के लिए अब बात बोल देती है मगर साथ में यह बोलती है कि लेटर उसने क्यूं चुपाया जिसको लेकर हम लोग भी सोच रहे हैं मैंने तो जिकर भी नहीं किया कि मुझे समझ में गया है कि लेक्टर चुपाने का क्या मक्सद है यह चुपा चुपाई जो ही ना कर दिए उसका मतलब क्या है तो कल उसने यह चीज़ बोली कि आप लोग जो जो नेहा का गुरूप है उन्होंने मुझे बोला है एक तर से इमोशनल एंगल खेला है मेरे साथ तो मैं भी यह दिखाना चाहती हूं कि आप लोगों के इमोशनस से बहुत हुआ चाती हूं कि अतार यहां पर मस्त है कोई प्रॉब्लम नहीं तू नहीं तो नहीं करनी है निए यह चोटे मुद्वे मुझे नहीं नहीं अवो बहुत फी चिंतित है अपने गे अपने गुरूप की हर बाद का ध्यान लखना बदला लेना या उसके काउंटर में में डायलोग बोलना वो सब शीवानी कर रही है अब शीवानी भी हिना आपने कल सुना जुबान कीचलूंगा वहाथ में लेके जो बालों को सीधा स्टेटनर होता है उसको लेकर जुबान कीचलूंगा जुबान कीचलूंगा तो यह मादव अपनी तरफ से बहुत पॉमेडी करने की कोशिश कहता था मगर यह सीरियस चीज़ है कि बोल रहा था हो कि अंदर से यह सोच रहा होगा तो यह हिना के एक हिलाफ पूरा फूरा घर कल की एपीसोड में लग रहा था विशाली के साथ हिना बैठी जरूर थी मगर विशाली उसके साथ नहीं थी ऐसा कल दिखाई दिया तो दोस्तों यहां पे मैं एक ऐसी कंटेस्टन की बात करना च मगर कल के एपीसोड में वो ऐसी जागी ऐसी जागी कि उसने सीदा का सीदा पैख जो चुडा को पना होता है पीछे से जो बोलते हैं शर्म ने पहुत हेल्स की तो या बात कर रहे कि रुपाली भोसने के लिए हिना ने क्या किया, उसने उसका टैटू अपनी बाजू पे गुंदवा लिया, जो कि कोई नहीं करता है, शिव का तरना बनता है, शिव उससे प्यार करता है वीना से और उसके लिए उपरचिनिटी है करना, मगर इसके लिए टास्क था, तो रु हिना बहुत स्मार्ट प्लेयर है दोस्तों, मगर यहां पे जो बिग बोस भी है, वो भी खेलते हैं, जब उन्हों ने देखा कि हिना जो पहले उसके सुपाली शिवानी को दी थी, तो शिवानी काम्याब नहीं हुई थी हिना को रुलाने के लिए, अब यहां पे बहुत ही यह इसी डिला सक्ष्त & कंपर एदिगे जाता है कि शिवानी को हिना के ओपर पानी फंट ना है और पानी ऐसा लिकी सामने से फेंखना है कहीं भी, फेंख सकत treaty तो तो यह तो इंदे जिक से कहीं पानी फचा जा सकता है? तो वह वैसा ही होता है कि अंब पार हिना का और जो इंट्रस्टिंग था वो था एक शीवानी वाला की इना को रुलाना है और दूसरा उससे नंबर दो पर जो इंट्रस्टिंग था नेहा को आउट करना था वीना को मुझे कहना पड़ेगा क्योंकि उन में कुछ भी नहीं था उनमें सिर्फ यह जो खूनी है उनको करना था कर दो करना और जिसका मर्डर को नहीं चलता है कि मटवर 6 वशाली को पता नहीं चलता है कि मेरा मटर हो गया इवन को बिना की टीशर्ट इस्ट को फांड के शीवानी फेंगती है, मारती है तब यह पता तो यह दो चीज़ें हुई जिसमें कि actually सामने से हमें उसके जो भी बंदा है सामने से उसकी चीज़ों को लेके आमने सामने बात कर लिए उसको भी कहीं ने कि भनक होनी चाहिए कि यह टास्क हो रहा है और कहीं न कहीं चीज़ें होती तो मज़ा आता जैसे कि किसी को हसाना किस किसी को रूलाना किसी से को ऐसा काम करवाना कब ताकि उसका मर्डर हो तो यह चीज़ है और मादव की फोटो पे वह जो इसकी नेम प्लेट ते उस पे काला कर देना जो शीवानी ने किया तो यह सारे कि सारी इतने इजी टास्क नहीं कि इसमें मज़ा ही नहीं था तो मुझे तो यह लगता है कि यह बहुत इंड्रस्टिंग हो सकता था अगर विग बोस की चाहती तो मगर यह टास्क बहुत ही मतलब असानी से निकल गया पता भी नहीं चला लोगों को मर गए और उनके गले में खलास की पट्टी होगी तो एक तरह से यही है कि बीग बोस में पहले स तो इसके बाद जो शिवाने का टास्क होना चाहिए था उससे डिफिकल्ट टोड़ा चाहिए था मगर वो तो एकदम असान था तो इसके बाद मुझे जुरूर कुछ जो भी मैंने कहा कहा मैंने आप से भी सुनना है मुझे कि आपको क्या लगता है कि क्या वाके में जो जिस गॉस बहुता है कि आप जो कोटरैं के यानि काल कोटरी के तरूँ घर के अंदर घुसिये मगर शर्त है कि कारलकोटरी का दुरवाजा रुपाभन χो लॉश ले पूरे एक्टिंग करते हैं कि जैसे पता नहीं कौन से रिमांड रूम से आया है बाहर कि उनकी इतनी पिटाई हुई है कि अब उनको पानी चाहिए उनकी मतलब जान फसी हुई है इसके अंदर तो इसके यह हालत देखके शिव बहुत जादा परिशान हो जाते हैं वीना कुछ बोलेंगे तब जाके मैं यह जो है अपना ताला जो है वह में खोलूँगी मगर बिग बोस से कोई नहीं आते है अब रुपाली बोस ले एकि नहीं को यह नहीं और जो शिव और बढ़ता है बाकी लोग भी बढ़ते हैं कि तरे में इंसानियत नहीं है तो कैप्टन है नहीं बन गी सिर्क एक्टन ही है यूमन बिंग नहीं है यह वह सारा कुछ बोलते हैं अल्टिमेट रुपाली बहुत से जो है दर्वाजा खोल देती है और केलकर सब बाहर आते हैं डांस करते हैं कि क्या मैंने अटिंग की और वाके में क्या बढ़िया की ऑडिशिण पर वहां से देखा क्या क्या लग रहा था अंदर आके जब अपने ग्रूप के साथ बैठी होते तब वह क्लास लेते और वह प्रेज करते है कि यहां पर यह बड़ा पॉइंट है दोस्तों कि कि आज तर केलकर के मुझसे प्रेज नहीं सुली है वह अगेस्ट ही रहे हैं तो यहा कि यह कुछ नहीं तो आप के अन्दर नहीं करें रहे हैं तो यह कैसे जलते हैं अब आप यहां पर शीवानी की जो बाते हैं वह भी बहुत अच्छे से सामने आई है कि किस तरह से शीवानी ने चीजें की हैं कि यहां पर मर्डर इस तरह से करना था कि जो पहले करते नेहा और शीवानी के बीच में क्योंकि यह सुपाली जो रुपाली और मादव की थी वह डिरेक्ट बिग बॉस ने दी तो इन दोनों में से किसका मर्डर पहले होगा तो जब शीवानी थोड़ा वेट कर सकते थी होती इमानदर से कहला और अपने ही फ्रेंड को आउट कर दिया मर्डर कर दिया तो दोस्तों इस तरह से टास्क हुआ एंड में कबड़ी का मैच भी खेला गया जो कि प्रमोशन था और प्रमोशन में भी अच्छे से इन्होंने अपना टास्क किया जो कबड़ी के मैच वाल करने की सब लोगों को अपने खिलाफ करने की रुपाली बोसले का मैंने पता ही दिया कि वह अगेन उसने एक और शक्स को बीट के पिछे चुरी गोंप दिया और शीव और वीना अपने प्यार से अभी तक जूज रहे हैं कर रहे हैं और किसी और चीज की तरह ध्यान नहीं दे रहे हैं ये भी हमने आज देख लिया और सबसे इंपोर्टन चीज जो हमने आपसे बात नहीं की वो ये है कि जो हमने कल के रीवियो में बोला था कि अगर वीना को पता चलेगा कि शीव ने ऐसा किया है टास्क नहीं किया है तो वीना जरूर उसके उपर बढ़केगी औ अब शीव को समझना चाहिए दोस्तों कि वो यहां पर करने क्या आया है तो इसके उपर भी हम बात करेंगे बाद में अलग वीडियो में क्योंकि अब रीवियू बहुत लंबा हो गया है तो आप बढ़े रहे हमारे चैनल हंगरी स्पिरिश के साथ नन्नेवाद थैंक यू subscribe to our channel by clicking the subscribe button click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel